डेनाइट टेस्ट में जिसकों पिंक बोल टेस्ट मेंच के नाम से भी जानते हैं यह उस्ट्रेलिया में काफी पोपुलर है उस्ट्रेलिया में जाते तर डेनाइट टेस्ट मेंच खेले ही खेले जाते हैं तो इंडिया में भी बहुत से डेनाइट टेस्ट मेंच इस खेले ग तो क्यों रद्द कर दिया है भारती टीम डेनाइट टेस्ट मैच को जानने के लिए देखे हमारी वीडियो भारत और उस्ट्रेलिया के बीच फरवरी मार्च अभी तक भारत में जो पिंक बॉल टेस्ट हुआ है वे जल्दी ही खतम हो गये बारत में अपनी घरेली जमीत पर कोलकता के कोलकता के इडन गार्डन में बांगलादेश के खिलाफ एमदाबाद में इंगलेंड और बैंगलुरू में श्रिलंका के खिलाफ डेनाइट टेस्ट खेले है इन में से कोई भी 500 दिन तक नहीं गया बांगलादेश वाला टेस्ट तीन तक टिकलेट वाला दो दिन और शिलंका वाला तीन दिन के अंदर निपड़ गया था दुनिया बर में हुए डेनाइट टेस्ट को देखा जाए तो 20 में से केवल 6 टेस्ट ही आखरी दिन जा सके दो टेस्ट तो दो दिन में ही खतम हो गया एंदाबाद में होना था पिंक बोल टेस्ट में एक बीची से अधिकार ने बताया कि इसके चलते कई मसले उठते हैं इसे इस तोर पर दर्शक 5 दिन के हिसाथ टिकेट लेते हैं इसी वज़े से बारत ऑस्टेलिया सीरी मे साथ ही इस टीम ने लकातार इस तरह के टेस्ट खेले हैं उसमें हाली में वेस्ट इंडिस के खिलाफ एडलेंड में डेने टेस्ट खेला था उस्ट्रेलिया के अलावा बाकी देशों में अभी तक टेस्ट क्रिकेट के इस नए अंदाज को तवज्जु नहीं मिली है